हाउस को अधिकार है आप हमको जिना बताईए तो मान्या नहीं निकाल लिए आपका गुस्सा जाईज है और संदिधान हमसे ज़्यादा आप जांगते हैं इसमें भी दूमत नहीं है आप इतने बरे आसन पर बैठा करके और मैं एक डारोगा का एक ठाना प्रवारी का एक दि कि जबती कब तक होगा और उसी में एक मामला इन्हों ने जोरा जिसके कारण तीन बार सदन के अंदर सारे विधायकों ने उठकर के हंगामा किये हमने आगरा किया कि विसेशा धिकार कमिथी में चलना उस पर चर्चा नहीं होगी मामला हुआ कि जो आयोजन करता उद घातन करता का आज तक रेस्टिंग ने हुआ दर्सक दिखा में बैठे लोगों को अंदर भेज के 19 दिन के बाद जेल से निकला इस मामला को सरकार क्यों गंधेड़ता से नहीं ली और आज जब हुआ कि इसे कुरकी जपती कितने लोगों को ही वही घटना में जिस घटना में सरसत पूजा का मामला में कि निर्दोस को ला करके खाना पुर्ती पुलीस कर दी है और दुरुभाग से देखे आप एक में सुन लिया जाए दुरुभाग से मामलिये मुकमंत्री जी ये घटना मेरे छेट से जुरा है आपका गुसा जाईज है और संभिधान हमसे ज्यादा आप से सीखते हैं आसन तो आप से क्या जो वरिष्ट लोग हैं उनसे भी सीखते हैं और सदन चल रही है सबके सहयोग से लेकिन आपके उस जीरे टॉलेंस का मामला नयाई के साथ विकास का मामला कानून का राज स्थापित करने का ना बचाते हैं ना फसाते हैं तो सदन ती कि देख्टी को आपने जेल भेज़ दिया जो कि ठाना से भी जमानत मिलता है लेकिन आयोजन करता उद्गातन करता पर आपने करवाई नहीं किया जो पदाधिकारी वहां मौजूद था उस पर भी आपने करवाई नहीं किया पूरी मामर नहीं यह यह नहीं है आसन को हतोत्सा करने की सिर्फ बात नहीं हो पार धर्सिता के साथ विवस्ता बने और मुझे हमको तो आप सब लोग मिलके बैठाए हैं मैं तो आप ही की भावना को स्थाफित कर रहा हूं कि कोई भी गलत करेंगे कानून के साथ ख्यलबार करेंगे विधायका को कमजोर करना चाहेंगे अपर तो दुरुभाग है कि मेरे छेट से जुड़ा है और आप खुद कही बार कहें हैं कि विधायका पूरे विहार का कहीं की भी प्रस्ण को कहीं की भी विवस्ता को देख सकता है उन्होंने पूछा कि कुरकी जबती अभी तक नहीं हुए आपने अभी बोला कि साथ दिन के अ आप इतने बड़े आसन पर बैठा करके और मैं एक दारोगा का एक ठाना प्रवारी का एक दियस्पी की भी बात को नहीं रख पाता हूँ विधायका का कई प्रस्ण इस पर उठा है आप लोगों की बैठेक में ये मामला उठा है जैसे आप कहें जैसे कहें सदन चलाना उस कि इसमें कोई कंफीजन नहीं होना चीए signal अगर इस हाूस में कोई बात आया और आपने हाउस में कमेटी में वह बना दिया वह कमीटी एक ऐकी चीज को देख करके अपना रिकमेंडेशन देगी और निश्चित रुप से जो अब कमीटी का रेकुमेंडेशन आ जाएगा तो उसके बाद तो सरकार देखेगी उसको कि दो कुछ भी नहीं सुनीजे अरे बता रहे हैं आपको अब इस मामला को हम लोग यहें अस्तवीत बोलेंगे तब हम कभी कुछ बोलेंगे ही नहीं हम आपको एक बात कह रहे है अगर कोई इसू हुआ है जिसकी आप चर्चा कर रहे है और उसको लेकर के कमीटी बन गई आपने कमीटी नहीं मतलब उसको आपने दे दिया उसमें विसेसाधिकार समीती को और दिखवाएंगे कि एक तरफ से उन लोगों ने ये कहा और आप लोगों ने ये कहा है फैक्ट क्या है उसको हम जरूर दिखवाएंगे एक बात हम जरूर कहेंगे लेकिन हाउस का काम है वो कहेगा रेकुमेंट करेगा उसके बाद उसको फिर से दुखवाएंगे हम और दिखवा करके जो कुछ भी ऐसली चीज होगा उस चीज को सामने लाए जाएगा इसलिए इसके लिए अब कोई बात हो गई तो बात हो गई उसको रोज रोज चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है जब एक बार हाउसी में उसको कर रहे हैं तो उसको देख लिया जाएगा निश्वित रूप से देख लिया जाएगा उसके लिए कोई चिंता मत करिये हम लोग ऐसा नहीं और हम तो चाहते ही हम सब दिन बोलते हैं कि हाउस में जिन लोगों को जो उचित लगे वो प्रस्थ उठाइए इस बात को रखिए जब आप दिया जाता है तो उस सब चीज तो किया ही जाएगा इसमें कोई शक ने लेकिन इस चीज को अकारण इसको आगे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है जब एक बार आपने उसको दे दिया तो उसके बाद फिर हम इसको रोज रोज उसकी चर्चा करने की आप सकता नहीं है इतना हम ज़रूर आगरह करेंगे आप से